Hello students, welcome to physics classes. Class second year के प्रैक्टिकल सेशन में आज हम ऑप्टिकल बेंच से संबंधित EXPERIMENT लेकर के आए हैं और यह ही इस समय के लिए तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। बोर्ड परीक्षा आपकी करीब है प्रैक्टिकल की, और इसमें इस प्रैक्टिकल का उद्देश्य है यू तथा वी के बीच ग्राफ खींचकर किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करना। यानी यूवी मेथड आपने पढ़ा हुआ है, इसको सिंपली यूवी मेथड कहते हैं, लेकिन यहाँ कैलकुलेशन मेथड नहीं है। यू और वी के बीच ग्राफ खींच करके और उत्तल लेंस की फोकस दूरी फाइंड करना है। तो इसके लिए क्या-क्या चाहिए? आवश्यक उपकरण एवं सामग्री, प्रकाशीय बेंच, उत्तल लेंस, दो पिने, चाक तथा लेंस होल्डर। इसकी आवश्यकता यहाँ पर पड़े-, पड़ेगी। सिद्धांत एवं सूत्र प्रयुक्त। आपको पता है कि यदि कोई वस्तु उत्तल लेंस के फोकस से दूर स्थित है तो लेंस के दूसरी ओर उसका वास्तविक व उल्टा प्रतिबिंब बनता है। यदि लेंस से वस्तु व उसके प्रतिबिंब की दूरियाँ क्रमशः यू तथा वी हों तो जो लेंस फार्मूला है one upon F equals to one upon V minus one upon U से आप कह सकते हैं कि F equals to U V upon V minus U. इसमें भी धनात्मक होता है और यू हमेशा ऋणात्मक होता है, इसलिए यू के स्थान पर माइनस यू रख दें तो जो एफ की वैल्यू है, यह एफ जो है ये हो जाएगा F equals to U V upon V plus U, ये वैल्यू आ जाती है। तो इस तरह से उत्तल लेंस की फोकस दूरी धनात्मक ये मिल जाती है। अब इसमें इसका जो सर्किट है, इस सर्किट में यह है, यह एक वस्तु पिन और यह प्रतिबिंब पिन, बीच में लेंस रखा हुआ है। इसका वास्तविक व उल्टा प्रतिबिंब इस पिन के ऊपर से दिखाई देगा। अब यहां पर ऑब्जेक्ट पिन और इमेज पिन दोनों के बीच लंबन नहीं होना चाहिए। तो इस लंबन से क्या तात्पर्य है? इस लंबन से तात्पर्य है कि अगर हम अपने नेत्र को जहां से देख रहे हैं, अपने नेत्र को अगर लेफ्ट और राइट अगर हम घुमाते हैं या हिलाते हैं तो इमेज और ऑब्जेक्ट पिन दोनों साथ-साथ जो है हिलनी चाहिए। लेकिन यह 100% करेक्ट नहीं हो सकता, इसलिए कि ऑप्टिकल बेंच को यह कहा जाता है कि यह हॉरिजॉन्टल होनी चाहिए 100%, लेकिन यह मेटेलिक होती है तो इस मेटेलिक होने के कारण यह 100% हॉरिजॉन्टल नहीं होती है, इसलिए कुछ न कुछ लंबन होगा। अर्थात जब इसका इमेज बन जाएगा तो कुछ दूरी अगर लेफ्ट ले जाते हैं या राइट ले जाते हैं तो कुछ दूरी तक इमेज साथ-साथ जाएगा, लेकिन फिर हटना शुरू हो जाएगा। तो आप अपने EXPERIMENT में यह मान लेंगे कि वह इस, उस स्थिति में लंबन नहीं है। तो अब आइए इसको जो है EXPERIMENT पर कैसे परफॉर्म करते हैं प्रकाशीय बेंच पर देखते हैं।
सबसे पहले लेंस की अनुमानित फोकस दूरी निकालेंगे। तो इसके लिए आपको पता है कि उत्तल लेंस पर समांतर आने वाली प्रकाश की किरणें फोकस पर केंद्रित होती हैं। तो ये हमने देखिए एक टार्च का प्रयोग किया है और यह दूर से जो है इस लेंस पर लाइट आ रही है। तो इस लाइट को अगर ये देखिए हमने जो है एक आपकी जो प्रैक्टिकल की कॉपी है उसका जो सफ़ेद पन्ना है उस सफ़ेद पन्ने को यूज करिए। तो अब आप ये देख रहे होंगे कि इस लेंस से ये प्रकाश की किरण जो है ये देखिए जैसे जैसे इसको आप इसके करीब लेते जा रहे हैं ये एक पॉइंट ऐसा बन रहा है जहां पर कि इसकी प्रकाश की सभी किरणों को यह केंद्रित कर दे रहा है, अर्थात यह इसका फोकस है। तो अब इस पिन माने लेंस तथा इस स्क्रीन के बीच की जो दूरी है यह इसकी फोकस दूरी के बराबर होगा। तो यहां पर यह लगभग 10 सेंटीमीटर है। अब जब यह 10 सेंटीमीटर है तो जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हम रखेंगे इस ऑब्जेक्ट डिस्टेंस का मान जो है 10 सेंटीमीटर से अधिक होना चाहिए। अब यहां पर आप ये देख रहे होंगे कि ये लेंस होल्डर है, ये लेंस होल्डर है और ये, ये देख रहे होंगे कि ये क्या है, ये ऑब्जेक्ट पिन हो गई, यह, यह जो है यह लेंस होल्डर हो गया। अब इस लेंस होल्डर के ये पीछे आप जो देख रहे हैं यह हमारी हो गई इमेज पिन, क्योंकि उधर से ऑब्जेक्ट, उधर का ऑब्जेक्ट का इमेज जो है यहां पर बनेगा, यहां पर ये बनेगा। तो आप देख रहे होंगे कि इस पिन, इस पिन का प्रतिबिंब इस पिन के ऊपर बनेगा। अब यहां पर आपको करना क्या है कि लेंस होल्डर को किसी एक निश्चित दूरी पर फिक्स कर देंगे। जैसे मैंने यहां पर 50 पर इसको फिक्स कर दिया है। अब यहां से लेंस की, लेंस और ऑब्जेक्ट पिन के बीच की जो दूरी है इस दूरी को परिवर्तित करके, और यह दूरी हमें 10 सेंटीमीटर से अधिक रखनी होगी, क्योंकि अगर 10 सेंटीमीटर के अंदर अगर हम रखते हैं तो जो प्रतिबिंब बनेगा वह वर्चुअल बनेगा, और वर्चुअल प्रतिबिंब को आप, आपको पता है कि स्क्रीन पर हम ला नहीं सकते, माने स्क्रीन पर खींच नहीं सकते हैं। तो इस तरह से इसकी दूरी जो है 5-5 सेंटीमीटर के अंतराल पर इसकी स्थिति को हम फिक्स कर देंगे 50 पर, और इसे जो है 5-5 सेंटीमीटर पीछे की तरफ खिसकाते जाएंगे, अर्थात इसकी दूरी को 5-5 सेंटीमीटर बढ़ाते जाएंगे तो उसी के रेस्पेक्ट में यह इमेज पिन को आपको सेट करना होगा ताकि इसका प्रतिबिंब इसके ऊपर ठीक उल्टा बने। और एक प्रतिबिंब ये आप देखिए, जैसे कि मैंने इसको फ़र्स्ट रीडिंग के लिए इसको 30 पर सेट कर दिया, अर्थात इन दोनों के बीच की दूरी 20 सेंटीमीटर है। अब इस स्थिति में हम यहाँ से, इस स्थिति से हम अपने नेत्र से देखेंगे और यह इमेज जो है चटकीला बने, इसलिए हम क्या करते हैं कि इस पिन के ऊपर चाक को जो है थोड़ा रगड़ देते हैं, क्योंकि व्हाइट लाइट होने की वजह से, यानी व्हाइट जब होगा तो यह लाइट को रिफ्लेक्ट करेगा और जो प्रतिबिंब हमारा बनेगा वह प्रतिबिंब चमकीला बनेगा। तो ये लीजिए, ये कुछ चाक लगा दिया गया। अब इसे आपको सेट करना है। तो जब इसे आप सेट करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर जो प्रतिबिंब पिन, अब अगर अपनी गर्दन को हम इधर लेफ्ट या राइट घुमाते हैं तो उस स्थिति में आप ये देखेंगे, देखिए आप अपनी गर्दन को थोड़ा सा ऊपर नीचे ये घुमाइए, ये देखिए। तो अगर गर्दन को हम घुमाते हैं इस तरह से आगे पीछे तो आप ये देखेंगे कि जो इमेज पिन है, यानी इसके ऊपर जो बन रहा है यह इमेज पिन और यह यानी इमेज इसके ऊपर जो बन रहा है वह और यह वस्तु पिन दोनों साथ साथ जो है आगे पीछे घूमते हैं। तो इस तरह से हम अपने ऑब्जर्वेशन टेबल में यह ओ स्थिति हो गई ऑब्जेक्ट की, यह एल लेंस की हो गई और यह इमेज आई की हो गई। इसमें बच्चे बहुत ही कंफ्यूज होते हैं कि कौन सा आई है और कौन सा ओ है। तो आप जिस तरफ से देख रहे हैं, आप इसको देखते समय जिस तरफ से देख रहे हैं लेंस के अपोजिट साइड ऑब्जेक्ट होगा, क्योंकि उसी का उल्टा प्रतिबिंब यहाँ पर बन रहा है। तो अगर आप यहाँ से देख रहे हैं तो यह ऑब्जेक्ट पिन हुआ और यह इमेज पिन हुआ, यह लेंस होल्डर है। एल और ओ के बीच की जो दूरी है वह यू होगी, लेंस और इमेज के बीच की जो दूरी है वह भी होगी। अब यह आपकी पहली रीडिंग मिल गई। अब इसी तरह से हम इसे पाँच सेंटीमीटर और शिफ्ट कर देते हैं। ये हमने इसको, इसकी डिस्टेंस को बदल दिया। जब इसकी डिस्टेंस को बदल दिया तो उस स्थिति में यह भी बदल जाएगा और इसे आप अब सेट करेंगे तो इसे आप सेट करेंगे तो देखें कि जब u की वैल्यू अगर बढ़ रही है तो v की वैल्यू जो है वह घटेगी। तो v की वैल्यू जो घटेगी तो आप देखेंगे कि v की वैल्यू कितनी आ रही है। तो इस पे आप इसे सेट करिए, तो आप इसको देखते जाइए धीरे धीरे, आप इसको देखते जाइए। तो ये है छाछठ, सड़सठ, अड़सठ और अड़सठ दशमलव दो। अब इस स्थिति में हम यहाँ से अगर हम देखें तो इमेज और इमेज और तो अब यह आप देखें कि इसका दूसरी स्थिति में प्रतिबिंब इसका उल्टा बन रहा है, यह दूसरी स्थिति है, इसको चेंज करना पड़ा। अब आप देखिए कि इसमें पैरालैक्स है कि नहीं, तो पैरालैक्स है कि नहीं इसके लिए आप क्या करेंगे, इसके लिए हम अपनी गर्दन को यहाँ से आगे पीछे इस तरह से घुमाएँगे। तो इस तरह से जब आप घुमाएँगे तो उस स्थिति में आप देखेंगे कि इमेज पिन और ऑब्जेक्ट पिन दोनों साथ-साथ दिखना चाहिए। अगर दोनों साथ-साथ दिखता है तो इसका मतलब है कि इसमें लंबन नहीं है। तो ये हो गई हमारी दूसरी स्थिति। अब इस ऑब्जेक्ट पिन की स्थिति को चेंज कर लेते हैं, तो इसे पाँच सेंटीमीटर और पीछे कर लेते हैं। अब ये हो गया।
ऑब्जेक्ट को पाँच सेंटीमीटर और पीछे खिसका दिया। तो अब इस तरह से लेंस और ऑब्जेक्ट के बीच की दूरी ये हो गई तीस सेंटीमीटर। और इस स्थिति में इसे सेट करेंगे, तो जब सेट करेंगे तो अब आप अपनी गर्दन को हिला करके देखें तो इस स्थिति में थोड़ा सा लंबन है। अगर लंबन है तो इस पिन को, इसे आपको नहीं छूना है, इसको नहीं छूना है, इसको आगे पीछे करके और इसको सेट करना है। तो इसको अगर आगे पीछे आप इस तरह से करते हैं तो आप ये देखिए कि एक स्थिति ऐसी आती है जहाँ पर कि दोनों में लंबन कम से कम होगा, लंबन जो है कम से कम होगा। तो यह इसकी तीसरी स्थिति हो गई। इस तरह से हम कम से कम चार से पाँच रीडिंग इसकी निकाल लेते हैं, क्योंकि ग्राफ प्लाट करना होता है और ये कोई ज़रूरी नहीं है कि सभी बिंदु ग्राफ पर ठीक से मिले। तो अब आइए आपको मैं ग्राफ प्लाट करना बताता हूँ कि किस तरह से इस ग्राफ प्लाट करेंगे और किस तरह से इस लेंस की फोकस दूरी ग्राफ विधि से फाइंड करते हैं।
यह है प्रेक्षण तालिका। अब देखिए इस प्रेक्षण तालिका में क्रम संख्या, वस्तु पिन ओ की स्थिति ए सेंटीमीटर, उत्तल लेंस एल बी सेंटीमीटर, प्रतिबिंब पिन आई की स्थिति सी सेंटीमीटर में। अब यू की वैल्यू कितनी होगी, बी माइनस ए, एल से लेंस की स्थिति से ऑब्जेक्ट की स्थिति को माइनस कर लेंगे तो यू बराबर बी माइनस ए सेंटीमीटर। और इसी तरह से भी लेंस और इमेज के बीच की जो दूरी होती है वह भी होती है, तो ये सी माइनस बी। और इस तरह से ऑब्जर्वेशन टेबल को आपने लिख लिया। जैसा कि देखिए पहली स्थिति में था तीस और उत्तल लेंस की स्थिति थी पचास, प्रतिबिंब पिन चौहत्तर दशमलव एक पर था, तो इस तरह से पचास माइनस तीस बीस हो गया और चौहत्तर दशमलव एक माइनस पचास ये चौबीस दशमलव एक हो गया। इस तरह से ये पांच रीडिंग हमने फाइंड कर लिया। अब इसका जो है परिकलन। तो यूवी ग्राफ विधि में हम मूल बिंदु O के सापेक्ष u तथा v के लिए एक ही पैमाना मानते हुए u तथा v में ग्राफ खींच लेते हैं, जिसकी आकृति जो है आयताकार अति परवलयाकार होगी और मूल बिंदु से ओ एक्स डैश के साथ 45 डिग्री का कोण बनाते हुए एक सीधी रेखा खींचते हैं, जो इस वक्र को बिंदु P पर काटती है, जहाँ u तथा v के मान बराबर होते हैं। तो जब u और v के मान बराबर हैं तो जो हमारा फार्मूला है F equals to U V upon V plus U, इसमें पुट कर देते हैं तो u बराबर टू एफ और इसी तरह से u बराबर v रखते हैं तो f बराबर f की वैल्यू v के टर्म में हो गई v बराबर टू एफ। बिंदु P x अक्ष तथा y अक्ष से टू एफ दूरी पर होंगे, अतः हम ये कह सकते हैं कि अगर इनको जोड़ दें u बराबर टू एफ और v बराबर टू एफ को जोड़ दें तो u plus v बराबर फोर एफ होगा, और जब ये फोर एफ होगा तो इस स्थिति से आप ये देखिए कि हम इसकी वैल्यू कैसे निकालते हैं। तो आइए आपको मैं ग्राफ प्लाट करना बताता हूं, और इसमें दो तरह के ग्राफ प्लाट किए जाते हैं और दोनों से ही हम कैसे फाइंड करते हैं ये बताते हैं। अब आप एक ग्राफ पेपर ले लीजिए, इस ग्राफ पेपर पर इस ग्राफ पेपर पर आप जो है कैसे प्लाट करेंगे। तो u की वैल्यू ऋणात्मक होती है, जब u की वैल्यू ऋणात्मक होती है तो हम यहाँ से ये zero two four six eight ten twelve fourteen sixteen इस तरह से लेफ्ट पर ले लेंगे। इसी तरह से v की वैल्यू पॉजिटिव होती है तो इसको ऊपर की तरफ लेंगे, और इस ग्राफ को प्लाट करने के लिए इस बात का ध्यान रखना है कि x और y अक्ष दोनों पर ही, x और y दोनों ही अक्षों पर वैल्यू समान लेनी है। तो हमने पैमाना मान लिया कि x axis पर 10 small division equals to 2 centimetre, इसी तरह y axis पर 10 small division equal to 2 centimetre, और ग्राफ हम प्लाट करेंगे। अब ग्राफ प्लाट करेंगे तो ये x है, ये O स्थिति है, ये जो है y है, और ये स्थिति हमारी जो है ये x dash है। अब जो ग्राफ में हमें मिला है वैल्यू जो बतानी है इसमें, तो देखिए 35 पर, 35 पर कितना है, 35 पर चौंतीस दशमलव चौबीस दशमलव एक है। तो ये 34 और ये आधा लाइन 35, इस 35 यहाँ पहुंच गया, और ये आप देखिए इसकी वैल्यू जो है जो आपके ग्राफ में वैल्यू मिली हुई है। तो 20 पर देखिए 20 सेंटीमीटर, 20 पर, 20 पर भी की वैल्यू है, ये देखिए 20 पर भी की वैल्यू है 24.1। इसी तरह से 25 सेंटीमीटर पर ये देखिए 25, 24 ये हो गया और ये 26, इसके बीच में ये 25, 25 पर 18.2 सेंटीमीटर, तो दशमलव यानी एक खाना बराबर दशमलव दो हो गया। ठीक इसी तरह से 30 पर, 30 पर पंद्रह दशमलव चार और 35 पर पैंतीस पर चौदह दशमलव छः तथा और ये पॉइंट बाहर जा रहा तो ये चार हम खींच लेंगे। अब इसे आप जो है एक पतली सी सीख, एक पतली सी सीख या फिर कुछ लचकदार तार का प्रयोग करके और ये ग्राफ जो है इस तरह से प्लाट कर लेंगे। अब ये ग्राफ हम खींच लेंगे तो ये ग्राफ का शेप कुछ ऐसा मिलेगा। यह ग्राफ का शेप जो है ये अतिपरवलय के आकार का होता है। अब फोकस दूरी फाइंड करना है तो इसके लिए आप क्या करते हैं कि जो ओ एक्स डैश ये अक्ष है, इस अक्ष से 45 डिग्री के कोण पर, ये देखिए 10, 20, 30, 40 और ये 45, 45 डिग्री का कोण बनाते हुए एक लाइन हम जो है यहाँ पर ये खींच देते हैं। ये हो गया 45 डिग्री का कोण। अब इस पर हम खींच देते हैं। जब इसको हम स्केल की सहायता से खींच देते हैं तो यह पॉइंट पी पर टच करता है। अब इस पॉइंट पी से एक एक्स डैश अक्ष पर और एक वाई अक्ष पर लाइन खींच लेते हैं। तो हम ये देखते हैं कि पी जो है यहाँ पर ए पर कट किया और इस तरह से यहाँ पर जो है ये बी पर कट कर दी। अब हमें ओ ए और ओ बी वैल्यू की जरूरत होती है, जो कि आप ग्राफ से नोट कर लेते हैं। तो ग्राफ से वैल्यू इसकी नोट कर लिए तो ये हो गया बीस दशमलव छः और इधर भी हो गया बीस दशमलव छः। इसी तरह से हम इसकी जो दूसरी वैल्यू है, दूसरा ग्राफ होता है, उस ग्राफ को भी आपको हम खींच के बताते हैं। तो ये देखिए, इसमें जो है you left आपने ले लिया, भी को वाई एच पर ले लिया। अब यहां पर हमें करना क्या है कि यू के संगत भी की वैल्यू को नोट कर देना है। जैसे पहली स्थिति हमारी मिली है 20 पर, तो यू की वैल्यू हमारी है 20 सेंटीमीटर और भी की वैल्यू है 24.1, तो ये 24, तो यहाँ पर 20 नोट कर दिया, यहाँ पर 24 और इस लाइन को मिला दिया। ठीक इसी तरह से दूसरी स्थिति में 25 सेंटीमीटर है, 25 पर 18.2 है, तो ये देखिए ये हो गया यहाँ पर 24 और 26 के बीच में ये 25 और ये है 18.2, तो 18.2 का मतलब कि 18 के ऊपर एक खाना, यहां से फिर इसको हम मिला देंगे। ठीक इसी तरह से तीसरी रीडिंग हमारी 30, 30 पर जो है ये 15.4 है, 30 पर 15.4, तो 15.4 का मतलब हो गया कि ये चौदह और सोलह के बीच में हो गया पंद्रह और दो खाना और, यहां से इसको मिला देंगे। जब इसको मिला देते हैं तो हम ये देखते हैं कि ये तीनों लाइनें कहीं पर कट करती हैं। जहां पर कट करती हैं वह पॉइंट आप ले लीजिए P, और यह जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन यहां पर होता है यह यहाँ से ये दूरी और यह दूरी उसकी फोकस दूरी के बराबर होती है। तो इस तरह से आपने यहाँ पे ले लिया P से नीचे की दूरी ये F1 और ये दूरी ले लिया F2। अब यहाँ पर जो फार्मूला होता है F1 plus F two by two और इसकी सहायता से हम फोकस दूरी निकाल लेते हैं। तो आइए ग्राफ से एक बार फिर आप, तो ग्राफ से अब देखें, ये ग्राफ आपने प्लाट कर लिया। अब यह P से A, यानी हमको यहाँ पर वैल्यू चाहिए O से A तथा O से B। तो O से A आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि ये 20 और ये 22, माने ये हो गया यहाँ पर 21 और उसके बाद जो है तीन खाना है, तो इक्कीस दशमलव छः, ओ ए इक्कीस दशमलव छः, ओ बी इक्कीस दशमलव छः, ये देखिए ओ से बी, ओ से बी, ये भी इक्कीस दशमलव छः। तो F equals to U plus V by four होता है, तो O A plus O B upon four, तो इक्कीस दशमलव छः बटा प्लस इक्कीस दशमलव छः बटा चार, ये हो गया तिरालीस दशमलव दो बटा चार, तो यानी टेन पॉइंट एट सेंटीमीटर। तो इस ग्राफ से लेंस की फोकस दूरी मिल गई टेन पॉइंट एट सेंटीमीटर, और आपने अनुमानतः जो निकाला था वह टेन सेंटीमीटर था। इसी तरह से इसका जो दूसरा ग्राफ है, यह यूवी ग्राफ में जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिला P, इस पॉइंट P से यह F1 और F2 आपने ज्ञात कर लिया, तो F बराबर F1 plus F two upon two. ये देखिए, ये जो F1 है, F1 ये दूरी होगी, तो ये देख रहे होंगे कि 8 और 10 के बीच में कट किया, एक खाना ऊपर है, तो ये बीच में हो गया 9 और 9 के ऊपर एक खाना, तो दशमलव दो हो गया, तो 9.2। और ये आप वैल्यू देख रहे हैं यहाँ पर जो कट किया, तो ये 12 के बाद दो खाना है, 12 के बाद दो खाना, एक खाने का मान दशमलव दो है, तो दो खाने का मान हो गया दशमलव चार, यानी बारह दशमलव चार सेंटीमीटर। तो 9.2 point two plus twelve point four by two, ये हो गया twenty one point six by two, ten point eight equals to ten point eight centimetre. आपने देखा कि इसमें भी टेन पॉइंट एट सेंटीमीटर है, यानी ग्राफ विधि से दोनों ही विधियों से, चाहे हम अतिपरवलय वाले ग्राफ से निकालें या हम उसके संगत मानों को मिलाने वाले ग्राफ से निकालें, दोनों ही स्थिति में एफ का मान बराबर आता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि ग्राफ द्वारा दिए गए उत्तल लेंस की फोकस दूरी F equals to ten point eight centimetre. सावधानियां, प्रैक्टिकल को करते समय कुछ सावधानियां बरतनी होती है। क्या है? पिनों की नोकें पतली होनी चाहिए, तभी जो है दोनों पॉइंट्स जो मिलाएंगे तो क्लियर दिखाई देगा। वस्तु पिन की नोक चाक से सफेद पोत देनी चाहिए, व्हाइट होने की वजह से लाइट का रिफ्लेक्शन अधिक होगा और आसानी से हम इमेज को देख सकते हैं। दोनों पिनों की नोकों तथा लेंस के प्रकाशीय केंद्र को मिलाने वाली रेखा प्रकाशीय बेंच के समानांतर होनी चाहिए। लंबन दोनों पिनों की ओर से देखकर दूर करना चाहिए। लंबन दूर करते समय पिन की नोक तथा प्रतिबिंब की नोक स्पर्श करनी चाहिए। और सबसे बड़ी सावधानी कि लंबन दूर करते समय आंख को पिन से काफी दूर रखना चाहिए, अन्यथा आंख में चोट लग सकती है।